नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं योगेश महरिया, maharia classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, हम हमारे भारत के राष्ट्रपतियों की जो श्रृंखला चल रही थी उसी श्रृंखला के अंदर आज हम बात करने वाले हैं। आज के राष्ट्रपति हैं आर वेंकटरमण, जिनको हम कह सकते हैं रामास्वामी वेंकटरमण। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज की कक्षा सीधे टू द पॉइंट हम बात करेंगे। पिछले कक्षाएं जो मैंने पढ़ाई उसमें कुछ बच्चों ने कहा कि सर मैटर काफ़ी अच्छा है, पर्याप्त है, लेकिन कौन से एग्ज़ाम की दृष्टि से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं आप वो कक्षा में ही बता दिया कीजिए। तो दोस्तों आज मैं आपको कक्षा में यही बता दूंगा कि किस एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से क्वेश्चंस जो आपके बनने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए बिना किसी औपचारिकता के हम आज का टॉपिक शुरू करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जो भी नए विद्यार्थी हैं हमारे इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, उनसे निवेदन है सबसे पहले तो हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब करें तथा साथ में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। नंबर दो चीज़, हमारे वीडियोस का जो कंटेंट है, यदि आपको वो हमारी कक्षाओं का कंटेंट आपको काफ़ी पसंद आता है तो आप उसे लाइक कर सकते हैं और कमेंट अवश्य करें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी औपचारिकता के समय की गरिमा को समझते हुए सीधा टू द पॉइंट बात करते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं आर वेंकटरमण अर्थात रामास्वामी, जो वेंकटरमण उनका पूरा नाम है। ठीक है दोस्तों, पहली बात तो मैं आपको सीधा सा यहां पर बता दूं कि देश के आठवें निर्वाचित राष्ट्रपति हैं। बस सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहां से अब अगला जो सवाल ये सभी एग्जाम्स में पूछा जाता है। अब जो अगले हम बात करें, अगला सवाल सभी एग्जाम्स के लिए बनता है, तो सीधा सा पूछा जाता है कि इनका कार्यकाल कितना था। किसी भी एग्जाम में पूछा सकता है, सुमेलित करो के रूप में भी ये सवाल आ सकता है। तो हम बात करें 25 जुलाई 1987 से लेकर 25 जुलाई 1992 यानी कि उन्नीस सौ बानवे। तो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जैसा मैंने पहले पिछली कक्षा में बताया था, हमें डेट सेम रखनी है, सिर्फ अब आगे प्रत्येक पाँच साल पर ईयर चेंज होंगे, यानी कि अगले जो हमारे राष्ट्रपति होंगे शंकर दयाल शर्मा, उनका कार्यकाल 25 जुलाई से ही शुरू होगा और 25 जुलाई को ही समाप्त होगा। सिर्फ वहाँ पर जो डेट होगी 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे से शुरू होगा और 25 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को समाप्त होगा। तो काफ़ी इजी है। अब आपको ये आपका दूसरा सवाल हो गया। तीसरा सवाल अमूमन सभी एग्जाम्स में जो पूछा जाता है मेरे प्रिय विद्यार्थियों, वो पूछा जाता है संबंध। तो देखो इनका संबंध जो जन्म हम बात करें, राजमद्दम एक स्थान है और ये स्थान है तंजोर जिले में, जिसे तंजोर, तंजावर अलग-अलग किताबों में अलग-अलग नाम से दे रखा है दोस्तों, तंजोर, और ये पड़ता है तमिलनाडु में। उस समय तमिलनाडु को हम मद्रास कहते थे और मद्रास प्रेसिडेंसी जो थी वो ब्रिटिश भारत के अधीन थी, यानी कि ब्रिटिश सरकार के अधीन मद्रास प्रांत था। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ तक आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ हम Venkataraman साहब के बारे में अधिक जानकारी याद रखने के लिए, देखो दोस्तों, किसी भी व्यक्ति का बैकग्राउंड जानना जरूरी होता है। मान लीजिए एक सिर्फ आप एक अपने एक फ्रेंड से परिचित हैं तो उसका आप नाम पता जानते होंगे, ज़्यादा ज़्यादा मोबाइल होगा, वो आपके व्यक्तिगत रूप से आपसे जानकारी है। लेकिन यदि आपकी जानकारी उसके परिवार तक है, उसके माता-पिता तक है, उसके भाई-बहन तक है और आपका दोनों का घर आना जाना है, तो अर्थात आपके रिश्ते क्या होंगे, अधिक मजबूत होंगे। इसी प्रकार दोस्तों, किसी भी राष्ट्रपति के बारे में याद रखने के लिए हमें, अगर हम सीधा सिर्फ इतना सा पढ़ेंगे तो हम भूल जाएंगे। ठीक है, मैं आपको हकीकत कह रहा हूं, आप आजमा के देख लीजिएगा, तो हम भूल जाएंगे। इसलिए शुरू से लेके उन्होंने एंड तक क्या किया, तो उसके जो मुख्य पॉइंट्स हैं, मुख्य प्रावधान हैं, यदि हमें उन्हें की वर्ड्स में याद रख लें तो लंबे समय तक उस राष्ट्रपति को हम कभी नहीं भूलेंगे। कोशिश करके देखिएगा, परिणाम बेहतर होंगे। चलिए दोस्तों, तो मैं यहां बता दूं आपको, सबसे पहले तो देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आर वेंकटरमण साहब संविधान सभा के सदस्य थे। अब संविधान सभा के सदस्य थे तो आपको पता है संविधान सभा का गठन 1946 में हुआ था। ठीक है, आगे हम बात करते हैं, देखिए 1950 से लेकर 1952 तक अंतरिम संसद के सदस्य थे।
देखो दोस्तों, कुछ लोगों को जो विद्यार्थी नए हैं उनको नहीं पता है, उन्होंने नहीं पढ़ा है, तो मैं यहाँ आपको क्लियर कर दूं। देखो दोस्तों, ये जो संविधान सभा थी, ये इसी ने जब संविधान का निर्माण पूरा हो गया 26 जनवरी 1950 के पश्चात, इसने किसके रूप में काम किया? इसने अंतरिम संसद के रूप में काम किया। अर्थात आप ये समझ सकते हैं कि जो भी सदस्य संविधान सभा का सदस्य रहा हो वो अंतरिम संसद का सदस्य भी रहा होगा। ठीक है, आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। तो चलिए हम अगले पॉइंट की ओर चलते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों। अब देखिए, उन्नीस सौ बावन में लोकसभा के चुनाव हुए और इन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा। तो ये उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ सत्तावन तक लोकसभा के सदस्य रहे। ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ सत्तावन तक क्या रहे ये? ये लोकसभा के सदस्य रहे। इसके बाद में इन्होंने तीन बार जो है मंत्री पद धारण किया, यानी कि आर वेंकटरमण साहब जो हैं केंद्र सरकार में तीन स्थानों पर कैबिनेट मंत्री के रूप में काम किया, और वो भी काफ़ी छोटे अंतराल में। तो देखो दोस्तों, कई बार ऐसा सवाल बनने की संभावना रहती है कि इन्होंने किस किस पद पर कार्य किया, तो उस स्थिति में मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो जनवरी 1980 में इन्होंने वित्त मंत्री के रूप में काम किया। ठीक है, इसके बाद में मैं आपको बता दूं उन्नीस सौ बयासी, जनवरी उन्नीस सौ बयासी इन्होंने जो है रक्षा मंत्री के रूप में काम किया। और देखो दोस्तों, प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपको यहाँ क्लियर कर दूं, जून उन्नीस सौ बयासी में ही साथ ही में इन्होंने एक और कार्यभार संभाला और वो था गृह मंत्री का। यानी कि काफ़ी शॉर्ट टाइम के लिए अलग-अलग विभागों में ये मंत्री पद पर कार्यरत रहे। और आपको पता है कि 1980 में जो सरकार की जो अस्थिरता है, इंदिरा गांधी पूर्णतः पुनः बहुमत में जीतकर वापस आई थी। तो इंदिरा गांधी को कुछ ऐसे सदस्यों को जो हम कहें मंत्री पद देने थे, जो उनके जो जनता के सपने हैं उनको साकार करने में सक्षम हो, नई योजनाएं सही रूप से क्रियान्वित करने में सक्षम हो। तो उन्हीं में से अपने एक थे आर वेंकटरमण साहब। तो देखिए, इन्होंने तीन विभिन्न पदों पर इंदिरा गांधी सरकार के कार्यकाल में काम किया। अब देखो दोस्तों, इसके बाद में उन्नीस सौ चौरासी में आर वेंकटरमण साहब भारत के उपराष्ट्रपति निर्वाचित होते हैं।
वहीं से अब देखो दोस्तों, ये तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है, यहाँ से सवाल जो पूछे जाते हैं, मैं बात करूं सेकंड ग्रेड या उससे अपर लेवल के जितने भी एग्जाम्स होंगे उनमें ये सवाल पूछे जाने की अधिक संभावना है। यानी कि ये जो पोर्शन है इसमें सेकंड ग्रेड हो गया, फर्स्ट ग्रेड हो गया, आरएस हो गया, उसमें ऐसे सवाल पूछे जाने की संभावना अधिक है। वहां सीधा पूछा जाता है कि आर वेंकटरमण साहब के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। हालांकि जितने भी छोटे एग्जाम्स होते हैं उनमें मुख्य रूप से वन लाइनर क्वेश्चंस के रूप में राष्ट्रपतियों से सवाल आता है। तो प्यारे मेरे विद्यार्थियों, फटाफट से आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम मुख्य रूप से अगले जो प्रावधान है उपराष्ट्रपति से लेकर कि देश के सातवें उपराष्ट्रपति थे, फिर आठवें निर्वाचित राष्ट्रपति बने, तो ये सारा क्रम हम लिखेंगे। इन्होंने अपने पद से त्याग पत्र दिया, ऐसे उपराष्ट्रपति जो राष्ट्रपति बने, बहुत सारे फैक्ट्स हैं। चार प्रधानमंत्रियों के साथ काम किया, ठीक है, तो ये काफ़ी बड़ा अचीवमेंट है क्योंकि इससे पहले जितने भी प्रधानमंत्रियों के सा-, साथ काम किया, किसी ने भी चार प्रधानमंत्रियों के साथ काम नहीं किया था। यानी कि अलग-अलग जो चीज़ें हैं, अलग-अलग जो कंसेप्ट हैं, जो फैक्ट्स हैं, और इसमें मुख्य सवाल वे हैं दोस्तों, आप मेरे साथ बने रहिए क्योंकि ये जो सवाल मैं आगे बताने वाला हूं वो प्रत्येक किसी ना किसी एग्जाम में अब तक पूछे गए हैं। आप बिल्कुल तैयार रहिए उन सभी के लिए। तो जल्दी से आप पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम अगले जो सवाल बनते हैं उन सभी पर चर्चा करेंगे। तो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, उम्मीद करता हूं आपने इसे लिख लिया होगा, तो मैं इसे मिटा देता हूं। अब देखिए, अब आगे जो हमारे सवाल बनते हैं दोस्तों वो किस प्रकार के बनते हैं और वो किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। यानी कि अब जो सवालों की श्रृंखला होगी उसमें आप ये मानकर चलिए कि यहाँ से सवाल किसी भी एग्ज़ाम में, किसी भी लेवल के एग्ज़ाम में, भले वो छोटा लेवल हो भले वो बड़ा लेवल हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से आपको प्रत्येक चीज़ याद होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ मेरे प्रिय विद्यार्थियों, मैं यहाँ लिखना चाहता हूँ, आपको बता देना चाहता हूँ, उन्नीस सौ चौरासी में, अब तक हम बात उन्नीस सौ अस्सी तक, उन्नीस सौ बयासी तक बात कर चुके थे। उन्नीस सौ चौरासी में भारत के सातवें उपराष्ट्रपति निर्वाचित हुए ठीक है, अब उपराष्ट्रपति निर्वाचित हुए। तो देखो दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में उपराष्ट्रपति निर्वाचित हुए। आपने जैसे ही पढ़ा, अभी हमने बात की, यहाँ पर मैं कॉलम में लिख देता हूँ, 1987 में इन्होंने ये राष्ट्रपति बने, यानी कि इनका कार्यकाल हम यूँ कहें 84, 85, 86, 87 और 87, यानी कि लगभग चार साल का ही कंप्लीट हुआ था। चार साल भी पूरे नहीं हुए थे और इन्होंने अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। अर्थात राष्ट्रपति निर्वाचन के लिए उपराष्ट्रपति के पद से त्याग पत्र दे दिया। ठीक है, राष्ट्रपति का निर्वाचन लड़ने के लिए उपराष्ट्रपति पद से त्याग पत्र दे दिया। ठीक है, अब देखो त्याग पत्र देने के बाद में ये राष्ट्रपति का जो निर्वाचन था उसमें अभ्यर्थी बने और ये खड़े हुए और विजेता हुए। अर्थात हम बात करें 1987 में देश के अर्थात भारत के आठवें निर्वाचित राष्ट्रपति बने। अब मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जब देश के आठवें निर्वाचित राष्ट्रपति बने तो यहां से अगला सवाल बनेगा कि राष्ट्रपति पद के लिए कौन सा निर्वाचन था। तो देखिए उन्नीस सौ सत्तासी में, ये किसी भी प्रकार से पूछा जाने वाला सवाल है, उन्नीस सौ सत्तासी में राष्ट्रपति पद के लिए नौवां निर्वाचन था। यानी कि मेरे प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ मैं आपको बता दूं, यहाँ से किसी भी प्रकार का सवाल पूछा जा सकता है। इस बात का अर्थ यह है कि वो सीधा आपसे ये भी पूछ सकता है कि आर वेंकटरमण साहब किस राष्ट्रपति निर्वाचन के द्वारा चुने गए। अब हमें ये तो याद है कि आठवें राष्ट्रपति है, लेकिन निर्वाचन कौन सा था, तो हमें वही याद रखना है कौन सा था, नौवां निर्वाचन था। क्योंकि आपको पता है दो निर्वाचन लगातार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के लिए हुए थे। उन्नीस सौ बावन में भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति निर्वाचित हुए और उन्नीस सौ सत्तावन में भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। यानी कि दो पहले कार्यकाल और दो पहले ही निर्वाचन किसके लिए हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के लिए। उसके बाद में लगातार सभी राष्ट्रपति जो बने उन्होंने एक ही कार्यकाल पूरा किया।
दो कार्यकाल के लिए कोई भी राष्ट्रपति निर्वाचित नहीं हुए। तो यहां से कंसेप्ट क्लियर हो जाता है कि जो दूसरे राष्ट्रपति बने उनके लिए निर्वाचन कौन सा था, तीसरा। ठीक है, तीसरे के लिए चौथा, चौथे के लिए पांचवा, पांचवें के लिए छठा, छठे के लिए सातवां, सातवें के लिए आठवां, आठवें के लिए नौवां। क्लियर है कंसेप्ट, आपको सभी राष्ट्रपति आसानी से याद रह जाएंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि मुख्य रूप से अभी जो पीजीटी वगैरह के जो, जो बन रहे हैं पेपर वर्क्स वगैरह, उनमें भी और पिछले जो हम अदर स्टेट्स की बात करें वहाँ पर ऐसे प्रकार के सवाल बनना प्रारंभ हो गए। तो राजस्थान में भी ये डेफिनेट है कि आने वाले जो एग्जाम्स हैं उनमें ये सवाल पूछे जाने की प्रबल संभावना है। तो आप इन सब के लिए तैयार रहिए पहले से ही। चलिए आगे हम बात करें, राष्ट्रपति पद के लिए नौवां निर्वाचन था। अब देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने आप अब इनके बारे में जो कुछ फैक्ट्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो आर वेंकटरमण साहब ने चार प्रधानमंत्रियों के साथ कार्य किया, चार प्रधानमंत्रियों के साथ कार्य किया। चार कौन कौन थे उनके बारे में अपन थोड़ा इधर जान लेते हैं। नंबर एक, यदि हम बात करें राजीव गांधी। नंबर दो वीपी सिंह, नंबर तीन चंद्रशेखर और नंबर चार पीवी नरसिम्हा राव। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये चारों प्रधानमंत्री बहुत ही शॉर्ट टाइम में, शॉर्ट पीरियड में हम कहें, राजीव गांधी का कार्यकाल काफ़ी लंबा था। आगे आप बात करेंगे वीपी सिंह का, चंद्रशेखर जी का, इनका कार्यकाल तो बहुत ही न्यूनतम है, यानी कि कुछ समय के लिए चुने गए। उसके बाद में पीवी नरसिम्हा राव सरकार आ गई उन्नीस सौ इक्यानवे में, यही राष्ट्रपति थे। तो यानी कि ये सब जो घटनाक्रम है, यदि मैं आपसे बात करूं तो ये सारा 1989 से लेकर 1991 के बीच का है। यानी कि जैसे ही राजीव गांधी साहब का जो है देहांत हो जाता है, हत्या हो जाती है, जो भी आप कह सकते हैं, उसके बाद में वीपी सिंह बनते हैं, उसके बाद में चंद्रशेखर जी बनते हैं, और फिर भी आखिर में जाकर कौन बनते हैं, पीवी नरसिम्हा राव। ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कंसेप्ट क्लियर है। इसके बाद में मैं आपको बता दूं, इनको तो जो शपथ हम बात करें तो इससे पहले जो राष्ट्रपति हमारे थे ज्ञानी जैल सिंह साहब, उन्होंने दिला दी थी। यानी कि अब ये जो आखिरी के तीन जो हम बात करें प्रधानमंत्री, इनको शपथ दिलाई थी। तो हम बात करें तीन प्रधानमंत्रियों को शपथ दिलाई।
तीन प्रधान मंत्रियों की नियुक्ति की वह शपथ दिलाई। ठीक है, पहले में चार कौन है और दूसरे में तीन कौन है, दोनों चीजें कंसेप्ट क्लियर हो गई। और यहां से बहुत ही बेहतरीन सवाल जो पूछा जा सकता है, निम्न में से किस राष्ट्र, किस प्रधानमंत्री को Venkataraman साहब ने शपथ नहीं दिलाई? राजीव गांधी, वीपी सिंह, चंद्रशेखर राव, पीवी नरसिम्हा राव। देखो दोस्तों, आप जो पहली बार पॉलिटी पढ़ रहे हैं उनको मन में काफ़ी असमंजस होगा कि सर इतनी जानकारी कैसे याद होगी। देखो दोस्तों, लगातार आप कछुए की रफ्तार से चलते रहिए। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि पॉलिटी एक ऐसा सब्जेक्ट है, जैसे ही इसमें एक बार इंटरेस्ट आने लगा आपको सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। लेकिन इसको एक बार आपको पढ़ना पड़ेगा, पहले पढ़ना आवश्यक है, बिना पढ़े आपको इंटरेस्ट नहीं आएगा। क्योंकि जब आप किसी चीज़ के बारे में जानने का ही प्रयास नहीं करेंगे तो उसके बारे में आपको जानकारी कैसे ज्ञात होगी। तो फटाफट से अभी हम इसके ऊपर आगे और चर्चा करने वाले हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तो यहाँ अगला हमारा जो फैक्ट्स है उसको भी हम साथ ही में लिख लेते हैं प्यारे विद्यार्थियों। देखिए, यानी कि इनके निर्वाचन के समय पंजाब विधानसभा के 22 सदस्यों को दल बदल के आधार पर अयोग्य घोषित करने के कारण होने के कारण विवाद उत्पन्न रहा, होने के कारण विवाद उत्पन्न हुआ, जिसके कारण निर्वाचन चर्चा में रहा, जिसके कारण निर्वाचन चर्चा में रहा।
अब देखो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपको यहाँ से कंसेप्ट क्लियर कर दूं। पहली बार तो जो सवाल सीधा पूछा जाता है पूछा जाता है वो यही पूछा जाता है कि आर वेंकटरमन साहब के निर्वाचन के समय किस विधानसभा के सदस्यों को अयोग्य घोषित किया गया था? पंजाब विधानसभा। ठीक है, फिर यहाँ से जो पूछा जाता है कि अगला सवाल दल बदल के आधार पर, यानी कि ये जो आधार भी आपसे पूछा जाता है कि आर वेंकटरमण साहब के समय जो सदस्यों को अयोग्य घोषित किया गया था उनका आधार था। आपके सामने तीन ऑप्शन होंगे और चौथा होगा उपरोक्त सभी, तो आपको वहां याद रखना दल बदल के आधार पर। ठीक है, मुख्य रूप से हमारा जो सवाल बनता है वो पंजाब विधानसभा से बनता है और कितने सदस्य थे ये बनता है। यानी कि अब मैं बताऊं इसी को टुकड़ों में, आर वेंकटरमण साहब देश के आठवें निर्वाचित राष्ट्रपति थे। ठीक है, उनका निर्वाचन पंजाब विधानसभा के सदस्यों के निलंबन के कारण चर्चा में रहा। पंजाब विधानसभा के तीसरा ऑप्शन होगा बाईस सदस्यों का निलंबन किया गया था। चौथा होगा पंजाब विधानसभा के बाईस सदस्यों का निलंबन दल बदल के आधार पर किया गया था। उपरोक्त में अब फिर होगा एक दो तीन चार। इस प्रकार के सवाल यूजीसी नेट वगैरह जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें आते हैं और आते रहे हैं। हमारे जो एग्जाम आता है वो हमारे जो क्वेश्चन जो आते हैं एग्जाम में वो सीधा वन लाइनर आते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थी। तो आपको ये हमेशा ध्यान रखना है, कंसेप्ट क्लियर रखना है, क्योंकि हमारे यहाँ भी मल्टी रोल जो सवाल आते हैं वो मुख्य रूप से संविधान की जो मेन पृष्ठभूमि है, जो हमारी राज व्यवस्था है, उसके जो हमारी कहते हैं हम संघात्मक व्यवस्था है, वहाँ से ऐसा सवाल आते हैं। यहाँ से अभी ऐसे सवाल हमारे जो हम कहें सेकंड लेवल से नीचे के जितने एग्जाम्स हैं उसमें कम देखने को मिलते हैं। तो आज की कक्षा का हम यही समापन करते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों। जो भी मेरे नए मित्र हैं एक बार पुनः उन्हें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारे द्वारा जो भी वीडियोस अपलोड किए जा रहे हैं उनकी नोटिफिकेशन की जानकारी प्राप्त हो सके। साथ ही में हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। ठीक है, एक बार पुनः नए राष्ट्रपति के साथ पुनः उपस्थित होंगे दोस्तों। तब तक जय हिंद, जय भारत।